जय हिंद एवरीवन, मैं समीर चौधरी UPSC HINDI पे आपका स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग फिर से जो है अपना करंट अफेयर सीरीज जो है सो कंटिन्यू करेंगे। तो ऑलरेडी जो है वो आठ लेक्चर्स रिकॉर्डेड हो चुके हैं सितंबर मंथ के करंट अफेयर सीरीज में, और हाल में जो भी लेक्चर्स रिकॉर्ड हुए हैं उसमें प्रीलिम्स स्पेसिफिक टॉपिक्स को भी कवर किया गया है। ठीक है, तो आई होप जो है पुराने लेक्चर्स आपने कवर किए होंगे, अगर नहीं किए हैं तो ये सीरीज जो है वो पिछले एक साल के करंट अफेयर को कवर करेगा। ठीक है, तो जो भी पुराने लेक्चर्स हो चुके हैं उसको आप बेसिकली जो है आपको कवर कर लेना है, ताकि जो है आगे जो भी लेक्चर्स होंगे आप उससे लिंक कर पाएँ। तो आज जो पहला टॉपिक प्रीलिम्स स्पेसिफिक हम लोग कवर करेंगे वो है यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। ठीक है, तो ये इसमें नाम से पता चल रहा है कि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम जो है ये एक तरीके से डिजीज डिजीज रेजिलियंस, मतलब डिजीज के खिलाफ एक तरीके से इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए वैक्सीन दिया जाएगा। मतलब जो ministry of health and family welfare है इसके अंतर्गत बेसिकली ये स्कीम्स जो है वो वैक्सीन कवरेज, मतलब जो भी चाइल्ड है, चाइल्ड हो चाहे प्रेग्नेंट वुमेन हो, ठीक है, चाइल्ड प्रेग्नेंट वुमेन, ठीक है, इनको बेसिकली टारगेट किया जा रहा है कि इनको जो है जो भी वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज है, वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज, ऐसे कई डिजीज हैं जिनको वैक्सीन दे के जो है प्रिवेंट किया जा सकता है। जैसे कोरोना है, कोविड है, ठीक है, तो इसमें हम लोग हम लोग सभी ने वैक्सीन लिया होगा, ठीक है। तो बेसिकली कुछ ऐसी डिजीज होती हैं जिनको वैक्सीन के द्वारा जो है उसकी इम्यूनिटी हम लोग डेवलप कर सकते हैं, मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता हम लोग डेवलप कर सकते हैं, और भविष्य में जो है उन डिजीज से बेसिकली एक तरीके से हम लोग को एक तरीके से प्रिवेंशन मिलेगा, सुरक्षा मिलेगी। ठीक है, क्योर नहीं है, मतलब किसी को मान लीजिए कोरोना हो जाए तो उसके बाद वैक्सीन लगाने का कोई फायदा नहीं है, क्योर क्योर नहीं करेंगे। ये सभी जो वैक्सीन हैं वो एक तरीके से क्योर नहीं करेंगे, लेकिन वैक्सीन से जो है प्रिवेंट किए जा सकते हैं। मतलब पहले अगर वैक्सीन लग गया है तो भविष्य में मान लीजिए किसी को पोलियो को पोलियो का भी एक तरीके से ड्रॉप्स ड्रॉप ड्रॉप्स दिए जाते थे और इंजेक्टेबल भी है, तो अगर पोलियो का ड्रॉप दे दिया गया तो भविष्य में हो सकता है कि उस बच्चे को जो है नहीं होगा, पोलियो नहीं होगा, ठीक है, ये श्योर है। तो अगर आप लोग जानते होंगे कि जब ये टीका नहीं दिया जाता था, लगभग पच्चीस तीस पच्चीस छब्बीस साल पहले जो है टीका जब नहीं दिया जाता था, तब बेसिकली क्या था कि भाई काफ़ी संख्या में लोग, मतलब जो बच्चे होते थे उनको पोलियो के शिकार हो जाते थे। लेकिन जब से इसको वैक्सीन के अंदर कवर किया गया तो ये यूआईपी यूआईपी का आपसे सक्सेस पूछा जाए कि भाई क्या इसका सक्सेस है, तो इसमें जो पोलियो है, पोलियो एक तरीके से ख़त्म ही कर दिया गया, पोलियो जो है एक तरीके से ख़त्म ही कर दिया गया। कुछ एक दो कंट्री जैसे हैं, जैसे पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, वहाँ पे अभी भी हैं, लेकिन इंडिया में बेसिकली ये डिजीज जो है ख़त्म कर दिया गया। ये एक तरीके से सक्सेस है। यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम का कोई सक्सेस पूछे क्या है, तो एक तरीके से यही सक्सेस है कि भाई पोलियो को ख़त्म कर दिया गया। और, और जो भी डिजीज टारगेटेड हैं, हो सकता है भविष्य में जो है इन डिजीज पे भी हम लोग जो है एक तरीके से निजात पा लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे इसे डाटा दिया हुआ है कि 1978 में जो है एक्सपेंडेड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के तहत डब्ल्यू एच ओ के अंतर्गत बेसिकली ये लॉन्च हुआ था, और उसके बाद 1985 में इसका नाम रखा गया था यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। ठीक है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम।
अब हाल में आप लोग सुनते होंगे जैसे कि मिशन इंद्रधनुष है, मिशन इंद्रधनुष, इसका नाम आप लोग सुनते होंगे। ये लॉन्च किया गया था मिशन इंद्रधनुष। इसे प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि गवर्नमेंट की स्कीम थी मिशन इंद्रधनुष 2014, 2014 में इसको लॉन्च किया गया था। और इसके बाद इस स्कीम को जो है अपग्रेड किया गया है, इस स्कीम को अपग्रेड किया जा, किया गया गया है, जैसे <clears throat> 2017 में जो है इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष IMI ये 2017 में लॉन्च किया गया था। और इसके बाद जो है इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 2.0 ये 2019 में लॉन्च किया गया। इसके बाद IMI intensified mission Indradhanush 3.0, मतलब एक तरीके से एक टारगेट लिया गया मिशन मिशन इंद्रधनुष में कि नाइनटी, नाइन्टी परसेंट अपने को कवरेज करना है, 90% अपने को कवरेज करना है। तो उसी टारगेट को अचीव करने के लिए ये सभी मिशन लॉन्च किए गए। ये 2021 में लॉन्च किया गया। और हाल में जो है इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष जो है 4.0 ये एक तरीके से 2022 में लॉन्च किया गया था। इसमें बेसिकली टारगेट जो है अपना 90% जो है वैक्सीन कवरेज अपने को बढ़ाना है ऑल ओवर इंडिया। तो उसको लेके बेसिकली जो है ये मिशन इंद्रधनुष लॉन्च किया गया था, ठीक है। इसके अलावा जो आपसे पूछे कि जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है इसमें बेसिकली कवरेज क्या है, कितने लोगों को कवर किया जाता है, तो डाटा दिया जाता है कि हर साल मतलब एनुअली हर साल जो है 2.67 करोड़, 2.67 करोड़ ऐसे बच्चों को, ऐसे बच्चों को टारगेट किया जाता है, मतलब इनको बेसिकली इनको इम्यूनाइजेशन वैक्सीन दिया जाता है। 2.67 करोड़ बच्चों को दिया जाता है। इसके अलावा 2.9 करोड़ जो प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं, मतलब गर्भवती महिलाएं जो होती हैं, ऐसी माताएं जो होती हैं गर्भवती होती हैं, उनको बेसिकली टारगेट किया जाता है। तो ये डाटा जो है आप ध्यान रख सकते हैं कि लगभग 2.67 करोड़ जो है ये गवर्नमेंट का डाटा है कि इतने बच्चों को और 2.9 करोड़ जो है इतनी महिलाओं को जो है ये वैक्सीन दिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपको जो है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इन 12 जो वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज हैं इनके नाम आपको याद होने चाहिए। हाँ, इनके नाम जो है आपको याद होने चाहिए। पूछ सकता है भाई कि ये डिजीज जो है, ये डिजीज जो है वो यूआईपी के अंदर आता है या नहीं आता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि इसका यूनिवर्सल यहाँ पे है, इसका मतलब ये ऑल ओवर इंडिया ये वैक्सीन दिए जाते हैं। कुछ ऐसे वैक्सीन होते हैं जैसे कि आपका जापानीज इंसेफ्लाइटिस है, ये वैक्सीन जो है कुछ रीजन्स में ही दिया जाता है, जैसे कि गोरखपुर रीजन है, यहाँ दिए जाते हैं। इसलिए जाते हैं कि आप लोग बच, आप लोग जो है न्यूज़पेपर में पढ़ते होंगे कि भाई जो छोटे बच्चे हैं 10-12 साल के, उनकी अच्छी खासी संख्या में डेथ होती है, ठीक है। जापानीज इंसेफ्लाइटिस होती थी, लेकिन जब से ये वैक्सीन दिया जाने लगा तब से काफ़ी कंट्रोल किया गया है जापानीज इंसेफ्लाइटिस वैक्सीन के द्वारा। समझ रहे हैं ना, जो मॉर्टेलिटी है, जो मृत्यु दर है, उसको कंट्रोल किया गया है। तो आपको जो है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इन सारे डिजीज का नाम याद होना चाहिए कि भाई सॉरी इन सारे वैक्सीन का नाम याद होना चाहिए कि इन सभी डिजीज के लिए वैक्सीन दिया जाता है, ठीक है। जैसे ये पर्टुसिस है, इसका नाम जो है वूपिंग कफ है, काफी जगह पर्टुसिस ना होके वूपिंग कफ भी लिखा होता है, तो उसका मतलब सेम ही है। तो इन सभी का नाम जो है आपको याद होना चाहिए, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, आपको जो है ये पता होना चाहिए कि गवर्नमेंट ने जो है मिशन इंद्रधनुष लॉन्च कर रखा है और उसके कई वर्जन्स जो है अपग्रेडेशन जो है किया गया है, आपको ये पता होना चाहिए। और ये पता होना चाहिए कि भाई ये जो है डाटा है कि भाई इतने लोगों को टारगेट किया जाता है, ठीक है। और अगर कोई डिजीज का बेसिकली क्या अभी कंडीशन है, क्या कवरेज है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, चूंकि इससे क्वेश्चंस बन सकते हैं, एग्जाम में आ सकते हैं, ये अभी आपको पता होना चाहिए। और कौन-कौन से डिजीज इसमें कवर्ड हैं, इन सभी का नाम जो है आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि सितंबर मंथ का करंट अफेयर है। उसमें आज हम लोग Security वाला टॉपिक करेंगे, Security वाला, ठीक है। Security वाला हम लोग टॉपिक करेंगे और इसमें दो तीन टॉपिक्स हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए मैं इंसिस्ट कर रहा हूँ। जैसे ये आईएनएस विक्रांत है, ठीक है। अब ये आईएनएस विक्रांत जो है, अब जैसे prelims में जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जो क्वेश्चन पूछता है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जो क्वेश्चन पूछा जाता है, UPSC जो पूछती है, वो जनरली यही इसी तरह के क्वेश्चन पूछती है कि भाई इंडिया में मान लीजिए डीआरडीओ एजेंसी है, ठीक है, इंडिया में हॉल एजेंसी है, इंडिया में इसरो है, ठीक है। अब ये सभी कुछ भी डिफेंस के पर्पज से या ऐसे भी कुछ रिसर्च का काम, जैसे कोई, कोई लॉन्च व्हीकल, चाहे चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री, जो भी ऐसा कुछ लॉन्च होने वाला है या जो लॉन्च हुआ है, उसमें कौन कौन से लॉन्च व्हीकल हैं। मान लीजिए पहले स्मॉल S, S, S S L V है, पी एस एल वी है, जी एस एल वी है, इसका स्पेसिफिकेशन क्या है, जियो सिंक, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट क्या होता है, जियो ट्रांसफर ऑर्बिट क्या होता है, समझ रहे हैं ना, या जियो स्टेशनरी ऑर्बिट क्या होता है, सन सिंक्रोनस ऑर्बिट क्या होता है। तो ढेर सारी चीज़ें ऐसे ऐसे टर्मिनोलॉजी होती हैं जिसपे क्वेश्चंस UPSC बनाती हैं, आपको पता होने चाहिए। और अगर इस क्षेत्र में अगर कुछ भी डेवलप हो रहा है, डिफेंस इंडियनाइजेशन मतलब यहाँ पे कोई सबमरीन डेवलप हो रहा है, यहाँ पे कोई आईएनएस मतलब इंडियन नेवल शिप बन रहा है, तो ये सभी क्वेश्चंस UPSC के फेवरेट हैं, उससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो ये बेसिकली टॉपिक उसी से रिलेटेड है, क्योंकि हाल में ही जो है आईएनएस, आप देख सकते हैं आईएनएस का full form Indian naval ship, तो एक शिप डेवलप किया गया जो कि एक तरीके से इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया। इंडिजिनस का मतलब समझ रहे हैं, जहां भी इस वर्ड का आता है इसका मतलब ये हो गया कि भाई अपने देश में ऐसा कुछ डेवलप किया गया है, जो बेसिकली एक शिप डेवलप किया गया है, इसका नाम क्या है, विक्रांत, ठीक है। और ये जो है कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड, आपको जो फैक्ट्स पता होने चाहिए उस पर मैं इंसिस्ट कर रहा हूँ। ये जो है कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड, जैसे यहाँ पे लिया, लिखा हुआ है public sector shipyard, Cochin shipyard limited, इसके द्वारा जो है एक तरीके से बनाया गया है, ठीक है। और अपने देश की भी जो भी टेक्नोलॉजी थे, जो भी एजेंसी थे, उनके हेल्प से ये बनाया गया है। और ministry of port shipping and waterway के अंतर्गत जो है बेसिकली ये काम हुआ है, ये जो है बिल्ट, बिल्ट हुआ है, कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है। अब ये एयरक्राफ्ट कैरियर का क्या मतलब हुआ, मतलब एक ऐसा शिप है तो शिप, लेकिन उसको बेसिकली एक तरीके से एयरक्राफ्ट, चाहे उस पर फाइटर एयरक्राफ्ट एक तरीके से इंस्टॉल किए गए हैं, ताकि वो शिप जो है, ताकि वो जो शिप, जो शिप है वो जाके पानी में भी जाके ऑपरेशन कर सकता है, समझ रहे हैं ना। <clears throat> मान लीजिए जो इंडिया का ये बेसिकली क्या है, इंडिया का ये मैप है, साउथ का, साउथ का यही मैप है इंडिया का, और एक तरफ इंडिया के क्या है, एक तरफ इंडिया के अरबियन सी है, एक तरफ इंडिया के अरबियन सी है, और दूसरे तरफ क्या है, बे ऑफ बंगाल है, दूसरी तरफ क्या है, बे ऑफ बंगाल है। ये साउथ में से श्रीलंका है, ठीक है। अब इंडिया को क्या है, एक तरीके से इंडिया का जो मेजर पोर्शन है, देख रहे हैं, ये प्रॉपरली एक तरीके से चारों तरफ सी है। तो इंडिया को अपने जो कोस्टल बॉर्डर्स हैं, ये कोस्टल बॉर्डर है इंडिया का, अपने कोस्टल बॉर्डर को इंडिया को प्रोटेक्ट करना है। इंडिया को कोस्टल बॉर्डर मतलब जो इंडियन ओशियन रीजन है, जो इंडियन ओशियन रीजन है आईओआर, इसको इंडिया को प्रोटेक्ट करना है। किससे प्रोटेक्ट करना है? जैसे कुछ कंट्रीज हैं चाइना, तो चाइना का जो है ऐसा देखा गया कि इंडियन ओशियन रीजन में जो है काफ़ी इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, चाइना का इंडियन ओशियन रीजन में काफ़ी इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, तो चाइना को अपने को काउंटर करना है। तो काउंटर कैसे करेंगे? अपने पास कुछ ऐसे शिप रहेंगे जो कि इंडियन बॉर्डर्स को बेसिकली प्रोटेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो उस दिशा में जो है काम किया गया। तो पहला काम जो है अपने को इंडियन ओशियन रीजन को प्रोटेक्ट करना है, और दूसरा काम ये था कि भाई इंडिया को क्या था कि बेसिकली जो भी डिफेंस के लिए जो भी डिफेंस सिस्टम हो, चाहे मिसाइल्स हो चाहे एयरक्राफ्ट्स हो, तो वो बेसिकली इंडिया को जो है बाहर की कंट्री से इंपोर्ट कराना पड़ता था, चाहे रसिया हो चाहे इजराइल हो चाहे यूएस हो, मेनली ये थ्री कंट्री जो है जिसे इंपोर्ट इंडिया करती थी। अब बेसिकली चाहे फ्रांस हो, फ्रांस से एयरक्राफ्ट मंगाई थी हाल में, तो इन सभी जैसे राफेल, हम लोग राफेल राफेल नाम सुनते होंगे, तो एक तरीके से इंडिया को जो है बेसिकली अपने डिफेंस सिस्टम्स इंडिया को इंपोर्ट करने पड़ते थे, जिससे इंडिया का इंपोर्ट बिल जो है वो बहुत ज़्यादा होता था। तो अब इंडिया ने क्या कोशिश किया, इंडिया ने कोशिश किया कि भाई अपने पास कुछ ऐसे इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर हो, मतलब जो खुद के द्वारा बनाए गए हों, खुद के द्वारा बनाए गए हों, ताकि यहाँ पे टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट भी हो, यहाँ के लोगों को काम भी मिले, समझ रहे हैं ना, यहाँ के इंजीनियर्स को भी काम मिले, उसमें भी एक तरीके से हेल्पफुल होगा, और इंडिया जो है एक तरीके से खुद आत्मनिर्भर बन पाएगा। जैसे इंडिया की पॉलिसी है ना कि सेल्फ रिलायंट बनना है, आत्मनिर्भर भारत, तो उसमें उस दिशा में भी एक तरीके से कदम उठाया है। तो हम लोग देखते हैं कि आईएनएस विक्रांत है क्या। तो बात यह है कि ये आईएनएस विक्रांत जो है, इसका नामकरण जो किया गया है विक्रांत, अपने पास ऑलरेडी एक शिप था, आईएनएस एक तरीके से शिप था, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है यूनाइटेड किंगडम से हम लोगों ने 1961 में एक आईएनएस विक्रांत एयरक्राफ्ट कैरियर हम लोगों ने लिया था। अपने पास कैपेबिलिटी नहीं थी कि हम लोग बना सके, तो उस समय हम लोगों ने 1961 में जो है एक शिप जो है खरीदा था, यूनाइटेड किंगडम की शिप थी, उसकी पुरानी शिप थी, वो हम लोगों ने सेकेंड हैंड एक तरीके से खरीदा, और उसका एक अच्छा रोल रहा इंडिया के डिफेंस सिस्टम में, उसका एक रोल रहा। और 1971 वॉर जो हुआ था पाकिस्तान के साथ, उसमें जो है इसके योगदान रहा था, ये बात आपको पता होना चाहिए। लेकिन हुआ क्या कि 1997 में जो है वो डीकमीशन हुआ, एक तरीके से काफी पुराना हो गया, तो अपने लिए यूजफुल नहीं रहा, तो उसको डीकमीशन किया गया, उसको डीअसेंबल किया गया, एक तरीके से ऐसा हुआ। तो आईएनएस विक्रांत जो है अपने पास पुराना एक शिप था, तो उसी के लिगेसी पे, उसी के लिगेसी पे बेसिकली इसका नाम रखा गया। तो आपको पता होना चाहिए कि जो आईएनएस विक्रांत नाम रखा गया, ये एक पुराने एयरक्राफ्ट के क्राफ्ट कैरियर के नाम पे रखा गया। तो अब हुआ क्या कि हाल में जो है बेसिकली जो एयरक्राफ्ट बना, तो उसी के नाम पे जो है ये विक्रांत को जो है एक तरीके से नाम रखा गया। अब इसके बारे में स्पेसिफिकेशंस आपको पता होना चाहिए कि largest warship ever built in maritime history of India. तो इंडिया के पास जो भी अभी तक एयरक्राफ्ट कैरियर रहा है उसमें से सबसे बड़ा जो एक तरीके से ये बनाया गया है, इसकी जो साइज है अब इसके बताते हैं। जैसे इसका जो लेंथ है वो लेंथ इसका यहाँ पे दिया हुआ है 262 मीटर इसका लेंथ है। तो ये सभी स्पेसिफिकेशन आपको पता होने चाहिए। इसके अलावा इसका जो विड्थ है वो 62 मीटर है, ठीक है। इसके अलावा जिसका वेट है वो 40,000 टन है, 40,000 टन। तो एक टन में जो होता है जनरली One ton equal to thousand K G होता है, one ton equal to thousand K G होता है। समझ सकते हैं इसका वेट कितना होगा, इंटू थाउजेंड से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए उतना के जी होगा। तो ये इसका स्पेसिफिकेशन है। इसके, इसके अलावा इसके अलावा यहाँ पे दिया हुआ है कि 30 से 35 एयरक्राफ्ट, 30 से 35 एयरक्राफ्ट जो है इस पे बेसिकली एक तरीके से रखे जा सकते हैं, या इसको बेसिकली एक तरीके से इनको वहाँ पे जो है एक तरीके से वहाँ पे इंस्टॉल किया जा सकता है, 30 से 35 एयरक्राफ्ट, समझ रहे हैं ना। और इसके जितने भी मटेरियल्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, वो ज़्यादातर इंडिजिनस, मतलब जो यहाँ पे बिल्ट है, यहाँ की एजेंसी के द्वारा बिल्ड किए गए हैं, वो जनरली इंस्टॉल किए गए हैं, ठीक है। तो ये मैंने स्पेसिफिकेशन आपको बताया कि भाई इसके बारे में। इसके अलावा, इसके अलावा जो है आपको पता होना चाहिए कि इंडिया के पास एक और एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि इंडिया ने रसिया से लिया था, सोवियत इंडिया ने रसिया से लिया था, और उसका नाम जो है आईएनएस विक्रमादित्य है। तो फिलहाल जो है आपसे अगर पूछा जाए कि भाई इंडिया के पास कितने एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, तो इंडिया के पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं फिलहाल। पहला जो आईएनएस विक्रमादित्य अपने पास पहले से था, एक तो आईएनएस विक्रमादित्य हो गया, और दूसरा जो अभी फिलहाल हमने बनाया है आईएनएस विक्रांत। तो इंडिया के पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर हो गए, एक आईएनएस विक्रमादित्य और दूसरा आईएनएस विक्रांत, ठीक है। और ये पूछा जाए कि इंडिया का पहला इंडिजिनस कौन सा है, मतलब पहला इंडिया के द्वारा बनाया गया एक तरीके से इंडिया में डेवलप्ड, तो पहला जो है वो विक्रांत है, ये जो है ये पहला इंडिजिनस है। और इंडिया के पास जो है पहले से कौन सा था, विक्रमादित्य था, ठीक है। और ये विक्रांत का नामकरण किससे हुआ है, तो ये यूनाइटेड किंगडम से एक एयरक्राफ्ट कैरियर लिया गया था, उसके नाम पे इसका नामकरण किया गया, ठीक है। अब बेसिकली इंडिया को ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियर की आवश्यकता क्यों है, इसके बारे में मैंने आपको बताया कि इंडिया को अपने इंडियन ओशियन रीजन को एक तरीके से सिक्योर करना है, समझ रहे हैं ना। अब जैसे <clears throat> आपको मैं थोड़ा सा बताता हूँ, थोड़ा डिटेल से बताता हूँ। जैसे मान लीजिए ये इंडियन ओशियन रीजन है, ये इंडियन ओशियन रीजन है, तो इंडिया को इंडियन ओशियन रीजन बेसिकली एक तरीके से क्या करना है, सिक्योर करना है, ठीक है। तो जो भी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, अपने एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को एक तरीके से सिक्योर करना है। अब ये ईजेड होता क्या है, ये 200 नॉटिकल माइल होता है। इसे ज्योग्राफी में आप लोग पढ़ते होंगे, <clears throat> जैसे मैं बता ही दे रहा हूँ थोड़ा डिटेल में। मान लीजिए ये आपका लैंड है, ये मान लीजिए लैंड है और ये समुद्र है, ठीक है, ये सी वाटर है, और नीचे मान लीजिए सी वाटर, ये मान लीजिए सी वाटर है, उसके नीचे ऐसा लैंड है, ये आपका लैंड है, ठीक है। और ये मान लीजिए एक बेस लाइन है, बेस लाइन, आपको कन्फ्यूजन होता होगा बार बार कि ये होता क्या है। तो 200 नॉटिकल माइल मान लीजिए यहाँ से, यहाँ से जो बेस लाइन है, यहाँ से 200 नॉटिकल माइल जो है, नॉटिकल माइल जो है ये सिक्योर करेगा, ठीक है। एक नॉटिकल माइल में क्या होता है, एक नॉटिकल माइल जो है बेसिकली 1.1, 1 N M, 1 nautical mile जो है वो 1.85 किलोमीटर होता है, ठीक है। तो इसके अलावा आपको एक होता होगा टेरिटोरियल वाटर क्या होता है, टेरिटोरियल वाटर जो होता है वो 12 नॉटिकल माइल होता है, मतलब जो बेस लाइन है वहां से 12 नॉटिकल माइल जो होगा उसको क्या क्या कहते हैं, टेरिटोरियल वाटर। इन सभी का स्पेसिफिकेशन अलग होता है, फिर से हम लोग डिटेल में करेंगे, फिर भी बता दे रहा हूँ कि 12 नॉटिकल माइल जो होता है बेस लाइन से वो टेरिटोरियल वाटर होता है, और अगला 12 किलोमीटर, अगला 12 नॉटिकल माइल जो होता है इसको कॉन्टिन्यूअस जोन कहते हैं, ठीक है।
कॉन्टिगस जोन कहते हैं, C O N T I G U O U S, ठीक है, कॉन्टिगस जोन कहते हैं। और यहाँ से यहाँ तक जो है 200 नॉटिकल माइल, ये बेसिकली एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन हो गया। तो एक तरीके से अपने को ये जोन जो है इंडिया के चारों तरफ जो है वो सिक्योर करना है, इंडिया को जो है चारों तरफ सिक्योर करना है, तो इसलिए जो है इसका योगदान है, ठीक है। अब देख सकते हैं चाइना के पास तीन, चाइना के पास तीन एयरक्राफ्ट कैरियर हैं और इंडिया के पास फिलहाल दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं। और चाइना जो है प्लान कर रहा है कि 2030 तक, चाइना प्लान कर रहा है 2030 तक इसके पास पांच एयरक्राफ्ट कैरियर हो जाए। तो चाइना का, चाइना का जो रीजन है वो साउथ चाइना सी से जुड़-, घिरा हुआ है, ईस्ट चाइना सी से घिरा हुआ है। तो चाइना भी जो है एक तरीके से कोशिश कर रहा है कि इस प्रकार से अपना दबदबा बनाए। जैसे चाइना की स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी आप, आप लोग सुनते होंगे, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी, उसमें यही है कि किस प्रकार से इंडियन ओशियन रीजन को, साउथ चाइना सी को किस प्रकार दबदबा बढ़ाएं, अपना ट्रेड बढ़ाएं। जैसे आप लोग, जैसे मैंने बताया कि ये <clears throat> इंडिया का मैप है, तो श्रीलंका में चाइना हम्बनतोता पोर्ट डेवलप कर रहा है, वहाँ बेसिकली एक तरीके से लोन दिया, चुका नहीं पाया तो अपना एक पोर्ट एक तरीके से डेवलप कर रहा है। तो इस तरीके से चाइना जो है कोशिश कर रहा है कि इंडियन ओशन रीजन को किस प्रकार से कंट्रोल किया जाए। तो इंडिया को भी अपने एयर डिफेंस, इंडिया को भी अपने जो एक तरीके से वाटर जो डिफेंस सिस्टम है नेवी के पास एक तरीके से होना चाहिए, इंडियन नेवी के पास, ताकि काउंटर कर सके चाइना को। तो इंडिया के पास ऑलरेडी दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं और इंडिया कोशिश कर रहा है कि आगे भी जो है अपना इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर जो है बनाया जाए, ठीक है। तो इसमें हेल्प, हेल्प क्या करेगा, सेल्फ रिलायंट होगा, मतलब एक तरीके से आत्मनिर्भर होगा इंडिया, बाहर से कोई चीज़ें इंपोर्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कैपेबिलिटी इंडियन नेवी जो भी सुरक्षा करती है समुद्र, समुद्र में, तो उसकी कैपेबिलिटी बढ़ेगी और स्ट्रेंथ बढ़ेगा, ठीक है। इसके अलावा हम लोग विक्रांत के बारे में जो भी स्पेसिफिकेशन था उसके बारे में चर्चा किया, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा ये बिल्ट है, ठीक है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ बताने को नहीं है। तो मैंने बताया कि आपको इस तरह के टॉपिक्स जो भी होते हैं वो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई भी इस तरह के डिफेंस सिस्टम अगर इंडिया डेवलप कर रहा है, इंडियन एजेंसी डेवलप कर रही है, जैसे मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि सबमरीन डेवलप किया जा रहा है, सबमरीन जो है मझगांव डॉक लिमिटेड पे फ्रेंच डीसीएनएस की हेल्प से डेवलप किया जा रहा है, छह सबमरीन डेवलप किया जा रहा है। तो ये सभी जो मैं बताता हूँ, ये सभी टॉपिक्स जो होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू, इसलिए मैं आप, आपको इंसिस्ट करता हूँ। अब आइए जो नेक्स्ट टॉपिक है उसमें बेसिकली अब ज़्यादा कुछ नहीं है, शॉर्ट न्यूज़ है, शॉर्ट न्यूज़ को शॉर्ट की तरह ही देखेंगे, पाँच दस मिनट में हो जाएंगे। और आज हम लोग का लेक्चर कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, आधे घंटे का लेक्चर खत्म हो जाएगा। तो हाइब्रिड मिलिटेंट बेसिकली क्या है, तो हाइब्रिड मिलिटेंट टर्मिनोलॉजी यूज की गई है, यानी मिलिटेंट, मिलिटेंट जो बेसिकली जो उग्रवादी होते हैं, बेसिकली जे एंड के में <coughs> जो मिलिटेंट एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं। आप जैसे पिक्चर देखेंगे, अक्षय कुमार की पिक्चर आई थी सोल्जर नेवर ऑफ ड्यूटी, उसमें कुछ स्लीपर सेल्स दिखाया गया था कि भाई ऐसे कुछ लोग होते हैं जो छुपे होते हैं और टाइम आने पे जो है तरीके से टेररिस्ट एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, उन्हीं के लिए बेसिकली ये हाइब्रिड मिलिटेंट वर्ड यूज किया गया, ज़्यादा उसमें कुछ है नहीं। आगे बढ़ते हैं, मिलिट्री एक्सरसाइज। तो मिलिट्री एक्सरसाइज जो है ये ऑलरेडी आपने अगर देखा होगा पिछले लेक्चर्स जो भी कवर किए होंगे जो मैंने बनाए हैं, उसमें मैंने एक टॉपिक में प्रीलिम्स स्पेसिफिक मिलिट्री एक्सरसाइज ही कराया है और मैंने आपको बताया भी है कि ये सभी टॉपिक्स जो है एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, मिलिट्री एक्सरसाइज प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं, मैचिंग में पूछ सकता है। और इसलिए देखिए मैगजीन में भी कवर किया गया है इस टॉपिक को। ये मैगजीन में इसीलिए कवर किया गया है कि उनको भी पता है कि बेसिकली इन सभी टॉपिक्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे कुछ कुछ एक्सरसाइज दिए हुए हैं, इसमें तो तीन चार एक्सरसाइज ही दिए हुए हैं, मैंने उसमें काफ़ी एक लिस्ट ही डाल दी थी। तो ये सभी एक्सरसाइज जो है आपको कवर करना है, आपके पास नोट्स होने चाहिए। तो यहाँ पे एक्सरसाइज वॉस्टॉक दिया हुआ है, ये वॉस्टॉक जो है ये इंडियन आर्मी जो है पार्टिसिपेट की है रसिया के फार ईस्ट रीजन में। तो रसिया के रसिया का जो फार ईस्ट रीजन है जहाँ पे लादिबोस्त पोस्ट है, वहाँ पे जो है बेसिकली इकोनॉमी मैंने आपको बताया था, वो रसिया के फार ईस्ट जो एक तरीके से रीजन है उसको ईस्टर्न रीजन में ये एक्सरसाइज हुआ है, जहाँ इंडियन आर्मी ने पार्टिसिपेट किया है, इसलिए ये न्यूज आया है। मल्टीलेटरल का क्या मतलब हुआ कि कई कई सारी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है, कई सारी कंट्रीज ने। बायलेटरल का मतलब दो कंट्री और मल्टीलेटरल मतलब कई कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है। तो एक्सरसाइज वोस्तोक का भूलेंगे नहीं कि रसिया के फार ईस्ट में इंडिया ने पार्टिसिपेट किया। एक्सरसाइज काकाडू, ये ऑस्ट्रेलियन नेवी ने बाइनियली, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन नेवी के साथ बाइनली भी मल्टीलेटरल है, इसमें भी कई कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है। बाइनली का क्या मतलब हुआ? बाइनली का मतलब जो है कंफ्यूज नहीं होना है, दो साल में एक बार, मतलब दो साल में एक बार, उसको बाई एनुअली कहते हैं। आपको बाई एनुअली से कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे forest, Indian state of forest report आता है ना, state of Indian forest report, तो ये फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया जो है देती है ministry of environment forest climate change. अब सर अब ऐसा क्या बता रहे हैं इसमें? इसमें बेसिकली यही है कि ये भी बाई एनुअली रिपोर्ट दिया जाता है, ये भी रिपोर्ट जो होता है वो बाई एनुअली मतलब दो साल में एक बार ये रिपोर्ट आता है, इसलिए मैंने आपको जिक्र कर दिया। Indian state of forest report जो है हाल में ये भी आया है, तो आपको एक बार देख लीजिएगा भाई क्या फॉरेस्ट की स्थिति है, यहाँ क्या परसेंटेज है ट्री का, फॉरेस्ट कवरेज क्या है, कौन से स्टेट में फॉरेस्ट बढ़ा है, कौन से स्टेट में फॉरेस्ट घटा है, किस स्टेट में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवरेज है बाय परसेंटेज बाय एरिया। तो मैं अगर आएगा टॉपिक तो मैं कवर करा ही दूंगा, लेकिन इसमें यहाँ पर मैंने इसलिए जिक्र किया कि ये भी बाइनली मतलब दो साल में एक बार ये रिपोर्ट आता है। तो सिमिलरली जो है बाइनली का मतलब कि दो साल में एक बार ये एक्सरसाइज काकाडू होता है। एक्सरसाइज जीमैक्स, ये बायलेटरल है, इंडिया जापान की मैरीटाइम एक्सरसाइज, मतलब जो नेवी है वो आपस में जो एक्सरसाइज करती है जीमैक्स इंडिया और जापान की, ठीक है। इसके अलावा एक्सरसाइज पर्वत प्रहार, तो इंडियन आर्मी जो है, इंडियन आर्मी जो हाई एल्टीट्यूड रीजन मतलब जो जो माउंटेन एरिया है, जो हिल्स है, माउंटेन्स है, वहाँ पे जाके लद्दाख सेक्टर में इंडियन आर्मी की एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज पर्वत प्रहार। तो यहाँ तीन चार एक्सरसाइज दिए हुए हैं, ऐसे कई एक्सरसाइज हैं, लगभग लगभग चालीस पचास होंगे। आपको सभी की लिस्ट जो है बेसिकली एक बार एक बार मैंने कवर भी किया है, नहीं तो आप जाके गूगल पे जाके आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो अब नेक्स्ट टॉपिक में होता है तेजस, तेजस एयरक्राफ्ट। तेजस एयरक्राफ्ट जो है बेसिकली ये हाल में ये चूंकि डेवलप किया गया है डीआरडीओ और हॉल, इन दोनों की आपस में एक तरीके से कोलेब्रेशन से डीआरडीओ द्वारा एस्टेब्लिश एक तरीके से डेवलप किया गया है और हॉल ने डिजाइन किया है, हॉल ने डिजाइन किया है, ठीक है, तेजस एयरक्राफ्ट। अच्छा, ये एयरक्राफ्ट हुआ क्या, तो नाइनटीन एटीज में इंडिया बेसिकली काफी संख्या में मिग ट्वेंटी वन, मिग ट्वेंटी वन का आप लोग नाम सुनते होंगे, पिक्चर्स में भी आता है। ये aircraft basically India Soviet Union, चाहे आजकल रसिया कह लीजिए, उससे बेसिकली इंडिया जो है इंपोर्ट करता था। ये मिग ट्वेंटी वन में शिकायत ये आती थी, ये क्रैश बहुत ज़्यादा होता था। अपने ढेर सारे ऐसे ऑफिसर्स थे जो मिग ट्वेंटी वन के क्रैश के कारण उनकी बेसिकली देखिए शहीद हो गए। तो मिग ट्वेंटी वन जो है उसकी वजह से जो है काफ़ी लोग, मतलब काफ़ी लोगों की ऐसी डेथ हो गई। तो इंडिया ने अपना खुद एक सोचा कि भाई हम अपना खुद क्यों नहीं एक तरीके से लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट डेवलप करें, ऐसा खुद से अपना इंडिया क्यों नहीं करे, उसके बारे में इंडिया ने सोचा। तो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट डेवलप करने की सीरीज में जो है ये तेजस एयरक्राफ्ट डेवलप किया गया डीआरडीओ और हॉल की मदद से किया गया, ठीक है। अब इसके बारे में कुछ स्पेसिफिकेशन है जो आपको पता होने चाहिए, जो आपको पता होने चाहिए। इसकी जो एक तरीके से स्पीड है, जैसे इसकी स्पीड अगर हम बताएं तो इसकी स्पीड जो है वो 1.8 मैक है।
1.8 मैक। अच्छा, आप पूछेंगे सर ये मैक क्या होता है? मैक एक तरीके से यूनिट है स्पीड मेजर करने की। जैसे मैक जो है साउंड की साउंड की स्पीड से कितने टाइम्स ट्रेवल कर सकता है, तो साउंड की स्पीड से 1.8 टाइम, मतलब जो भी साउंड की स्पीड होती है उससे 1.8 टाइम स्पीड से जो है ये ट्रेवल कर सकता है, इसलिए इसका स्पीड जो है वो 1.8 मैक है। जैसे ब्रह्मोस मिसाइल आप लोग सुनते होंगे कि ब्रह्मोस एक तरीके से इंडिया और इंडिया और रसिया के पार्टिसिपेशन से ब्रह्मोस मिसाइल बना था, तो उसकी स्पीड जो है वो 2.8 to 3 Mach. 2.8 to 3 Mach का मतलब क्या हुआ कि 3 times of speed of sound, मतलब साउंड के स्पीड के 3 गुने स्पीड से जो है बेसिकली ट्रेवल कर सकता है। तो वो ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में मैंने आपको बताया। यहाँ पे जो इसकी तेजस की स्पीड है वो 1.8 मैक है, मतलब साउंड की स्पीड के 1.8 टाइम्स ट्रेवल कर सकती है। इसके अलावा इसमें जो खासियत है वो है एयर टू एयर रिफ्यूलिंग, मतलब हवा में ही जो है ये इसकी फ्यूल टैंक को एक तरीके से भरा सकता है, समझ रहे हैं ना। हवा मतलब उसको ग्राउंड पे आने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, उसमें ऐसा सिस्टम है कि हवा में ही जो है उसके फ्यूल की जो भी उसमें ऑयल ऑयल हो चाहिए उसकी रिफ्यूलिंग हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा ये सिंगल इंजन है और सिंगल पायलट है, ये आपको पता होना चाहिए। ये सभी स्पेसिफिकेशन जो है यूपीएससी जो है आपसे ऑप्शन में पूछ सकती है। तो सिंगल इंजन है और सिंगल पायलट है, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा इसके अलावा आपको क्या पता होना चाहिए, इसका रेंज जो है वो 3000 किलोमीटर है। इसका रेंज जो है वो 3000 किलोमीटर है, मतलब एक बार एक बार जो है एक बार अगर ये टेक ऑफ कर गया तो लैंडिंग में बेसिकली ये 3000 किलोमीटर ट्रेवल कर सकता है, ठीक है। इसके अलावा इसकी जो एक तरीके से पेलोड, आप सुनते हैं कोई भी स्पेसिफिकेशन होता है पेलोड कैपेसिटी दी होती है, पेलोड कैपेसिटी। तो पेलोड कैपेसिटी क्या होता है कि मतलब उस एयरक्राफ्ट का वेट, मान लीजिए एयरक्राफ्ट तेजस है, उसका एयरक्राफ्ट का वेट प्लस जो भी पैसेंजर उस पर चढ़ा हुआ है पायलट, ठीक है, पैसेंजर वेट हो गया उसमें। इसके अलावा जो भी चीज़ें हो गई, पैसेंजर वेट हो गया, एयरक्राफ्ट का कार्गो, कार्गो मान लीजिए कुछ वो कुछ सामान भी उसमें भरा हुआ है, ठीक है, तो उन सभी का वेट मिला के जो है मान लीजिए 4000 किलो इसका पेलोड कैपेसिटी है, तो 4000 केजी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। हर हर एयरक्राफ्ट का पेलोड कैपेसिटी होता है। इसका मतलब ये नहीं कि आप एयरक्राफ्ट है तो इसका मतलब कुछ भी नहीं कि आप कितने भी सामान उसमें ले जा सकते हैं, नहीं, उसकी कैपेसिटी होती है कि इतना ज़्यादा वजन ही जो है वो कैरी कर सकता है। तो 4000 के जी इसका है। तो जो भी स्पेसिफिकेशन इसमें चाहिए था मैंने आपको बताया। इसके अलावा ये air to air air to air strike कर सकता है और एयर टू सरफेस स्ट्राइक भी कर सकता है। ये सभी कुछ स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बताया कि एयर टू एयर स्ट्राइक कर सकता है, एयर टू सरफेस स्ट्राइक कर सकता है। स्पीड के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, और जो भी चाहिए, जो भी इसमें स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया कि भाई 3000 किलोमीटर इसका एक तरीके से रेंज भी है, ठीक है, और 4000 केजी जो है इसका पेलोड कैपेसिटी है। तो ये इतना ही था तेजस एयरक्राफ्ट के बारे में। और नेक्स्ट टॉपिक है वी शॉट मिसाइल। तो ये मिसाइल जो है वो बनाया गया, ये मिसाइल बनाया गया डीआरडीओ के द्वारा। और ये क्या है, man portable air defence system. तो क्या है, एयर डिफेंस सिस्टम। तो यूपीएससी अगर पूछेगा भाई आप ऑप्शन में कि वी शॉट मिसाइल क्या है, ये एयर डिफेंस सिस्टम है, डीआरडीओ एजेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सी एजेंसी बनाई है, ठीक है, तो डीआरडीओ के द्वारा डेवलप्ड है, डेवलप्ड बाय डीआरडीओ। और क्या इसका काम क्या है, it can neutralise low altitude aerial threats, मतलब लो एल्टीट्यूड मतलब कम हाइट के जो भी एरियल थ्रेट्स होते हैं उनको एक तरीके से ये क्या करेगा, डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। तो ये एयर डिफेंस सिस्टम है वी शॉट्स डीआरडीओ के द्वारा डेवलप्ड, ठीक।
अगला ये रोहिणी साउंडिंग रॉकेट। अब ये रोहिणी साउंडिंग रॉकेट क्या है? साउंडिंग रॉकेट जब भी समझ जब भी आए ना तो बेसिकली इसरो की है, इसरो स्टार्ट किया है, इसरो के द्वारा है ये साउंडिंग रॉकेट बनाया हुआ। तो साउंडिंग का मतलब होता है to take measurement, to take measurement मतलब जो भी लॉन्च पैड होते हैं, जो भी मिसाइल होते हैं, उसका एक तरीके से मापन करने के लिए, मापन मापिकी के लिए, उसके टू टेक मेजरमेंट, उसके मेजरमेंट के लिए जो होता है ये साउंडिंग रॉकेट बनाया जाता है। जितना देखे, जितना जो भी इसमें डाटा चाहिए, जो भी एक तरीके से फैक्ट चाहिए, मैं आपको बताता हूँ। तो मेजरमेंट लेने के लिए आता है मेट्रोलॉजिकल रिसर्च, जो भी मेट्रोलॉजिकल मापदंड के लिए बेसिकली जो भी रिसर्च चाहिए तो मेट्रोलॉजिकल रिसर्च के लिए बेसिकली एक तरीके से यूज होता है, मेट्रोलॉजिकल रिसर्च के लिए, मेट्रोलॉजिकल रिसर्च के लिए। इसके अलावा यहाँ पर दिया है कि एटमॉस्फेरिक रीजन में जांच करने के लिए, स्पेस रिसर्च में जांच करने के लिए भी इसका यूज होता है। तो रोहिणी साउंडिंग रॉकेट इसरो के द्वारा डेवलप्ड है और इसका बेसिकली मेजरमेंट के लिए, मेजरमेंट के लिए, मेट्रोलॉजिकल रिसर्च के लिए इसका यूज होता है। इतना काफ़ी होगा। इसके अलावा यहाँ पे जैसे <clears throat> लिखा हुआ है कि ये टू स्टेज रॉकेट है, टू स्टेज यहाँ लिखा हुआ है ना, टू स्टेज रॉकेट है। अब बार बार आप लोग सुनते होंगे कई जगह कि टू स्टेज रॉकेट है, थ्री स्टेज रॉकेट है, इसका मतलब क्या होता है, टू स्टेज है या थ्री स्टेज है। अब इसको इस तरह के समझिए, मान लीजिए ये लॉन्च व्हीकल है, ये लॉन्च व्हीकल है, कोई भी जैसे जैसे जी एस एल वी है, जी एस एल वी है, एम ए, आप लोग सुनते होंगे G S L V launch vehicle है, या पी, इससे पहले P S L V launch vehicle था, जी एस एल वी ज़्यादा पावरफुल है। तो ये सभी लॉन्च व्हीकल जो है जहाँ से रॉकेट लॉन्च किए जाते हैं, ठीक है। पहले इंडिया के पास बहुत ज़्यादा पावरफुल लॉन्च व्हीकल नहीं थे, तो इंडिया को लॉन्च करने के लिए फॉरेन कंट्री जैसे यूएस है वहाँ पे नासा के थ्रू करवाना पड़ता था, लेकिन अब इंडिया के पास लॉन्च व्हीकल अच्छे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लॉन्च व्हीकल है तो इंडिया खुद से लॉन्च करता है। यहाँ तक कि जो फॉरेन कंट्रीज है उनके सेटेलाइट्स को भी इंडिया लॉन्च करता है। तो जो लॉन्च व्हीकल है यहाँ पे बेसिकली रॉकेट अटैच होता है। मान लीजिए ये रॉकेट है, ठीक है, ये मान लीजिए रॉकेट है, ठीक है। अब रॉकेट जो होता है वो कई कई एक तरीके से स्टेज पे बना होता है, समझ रहे हैं ना। अब बेसिकली क्या हुआ कि होता क्या है एक तरीके से, होता यह है कि <clears throat> जब भी रॉकेट यहाँ से लॉन्च हुआ, जब भी रॉकेट ऐसे लॉन्च हुआ, हवा में गया, ठीक है, हवा में गया तो एक बार होता है कि इतने वेट पे, जब मैंने टू स्टेज है ना, टू स्टेज का मतलब ये हुआ कि दो स्टेज में डिटैच होगा। मान लीजिए ये हाइट पे गया तो हो सकता है पचास किलोमीटर पे जाने के बाद इसका जो नीचे वाला हिस्सा है, जो नीचे वाला हिस्सा है वो डिटैच हो गया। डिटैच मतलब वहां से अलग हो गया। इसके जो ऊपर वाला हिस्सा जो भी बचा, जो भी रॉकेट बचा, वो ऊपर की तरफ जाता रहेगा, जाता रहेगा अपने स्पीड में। फिर एक हाइट आएगी कि जो नीचे वाला हिस्सा डिटैच हुआ, फिर दूसरा हिस्सा, जो ये दूसरा हिस्सा है ये भी डिटैच हो जाएगा, फिर बचेगा इतना वाला पोर्शन, फिर यही पोर्शन बचेगा। तो जो सैटेलाइट, जो ऊपर वाला पोर्शन सैटेलाइट रहेगा, तो सैटेलाइट जो है एक बार ऑर्बिटल वेलोसिटी पा गया। ऑर्बिटल वेलोसिटी का मतलब क्या हुआ? ऑर्बिटल वेलोसिटी का मतलब हुआ कि एक बार ऑर्बिट में सेट हो गया, एक बार ऑर्बिट में सेट हो गया। मान लीजिए ये अर्थ है, अर्थ जो है वो रिवॉल्व कर रही है, उसके अराउंड सैटेलाइट रिवॉल्व कर रहे हैं। तो एक बार जो है इस हाइट पे पहुंच गया सैटेलाइट और ऑर्बिटल वेलोसिटी उसके अंदर आ गई, तो वो क्या करेगा, चक्कर लगाना शुरू कर देगा, ठीक है। जो भी उसका काम होगा, फोटो लेना काम होगा, जो भी काम होगा, टेलीकम्युनिकेशन का फलाना ठिकाना जो भी काम होगा, वो अपना काम करना शुरू कर देगा। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी तक पाने, पाने तक, स्टेज का यही मतलब होता है कि ऑर्बिटल वेलोसिटी पाने तक, जो सैटेलाइट है ऑर्बिटल वेलोसिटी पाने तक, जो जितने जितने स्टेज में वो एक तरीके से डिटैच हो गया, सब वही हो गया उसका स्टेज हो गया, जितने स्टेज में वो डिटैच होगा उसका हिस्सा। तो आपको स्टेज का मतलब समझ आ गया, टू स्टेज थ्री स्टेज मतलब कितने स्टेज में वो डिटैच हो रहा है, आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब जैसे आज का लास्ट टॉपिक है एक्सरसाइज साइनर्जी, ठीक है। तो एक्सरसाइज साइनर्जी जो है इसमें कुछ नहीं है, सर्ट इन एक एजेंसी है। सर्ट एजेंसी जो है बेसिकली ये ministry of electronics and information technology जो मीटी है मिनिस्ट्री, ठीक है, इसके अंतर्गत एक बॉडी है और इसका काम है साइबर Security देखना। इसका काम क्या है? साइबर Security देखना, ठीक है। इसने हाल में सिंगापुर की जो एजेंसी थी साइबर Security वाली, उसके साथ इसने एक्सरसाइज किया जिसका नाम है एक्सरसाइज साइनर्जी। अब ये देखिए, ये जो साइबर Security है ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि गवर्नमेंट के पास खुद की कई एजेंसी है। गवर्नमेंट के पास यहाँ की जो डिफेंस एजेंसी है जैसे डीआरडीओ है, समझ रहे हैं, स्पेस एजेंसी इसरो है, ठीक है, ऐसे एटॉमिक रिसर्च के लिए है या इंडियन आर्मी की है। तो अपने पास जो ढेर सारी गवर्नमेंट एजेंसी है, चाहे यहाँ की फाइनेंशियल एजेंसी जो है, उनके सिस्टम्स को इंडिया को बेसिकली क्या करना है, सिक्योर करना है, उनके सिस्टम को सिक्योर करना है, क्योंकि ताकि कोई बाहर से कोई बाहरी व्यक्ति जो है या बाहरी <clears throat> कोई एजेंसी जो है एक तरीके से यहाँ के सिस्टम को हैक ना करे, यहाँ के डाटा थेफ्ट मतलब यहाँ के डाटा की चोरी ना करे। तो उसको बेसिकली एक तरीके से मॉनिटर करने के लिए, उसको चेक करने के लिए और सिक्योर करने के लिए गवर्नमेंट ने ये एजेंसी बनाई है सर्ट इन। अभी हाल में देखा गया था कि जो बेसिकली एम्स दिल्ली है, तो एम्स दिल्ली के सॉफ्टवेयर को बेसिकली वहाँ के सिस्टम को हैक कर दिया गया था और बार बार आप लोग सुनते रैंसम वेयर, तो रैंसम जो है डिमांड किया था। रैंसम क्या होता है, कुछ पैसे मांगे जाते हैं वहाँ के सिस्टम्स को हैक करके, समझ रहे हैं ना। तो इस तरह की समस्याएं जो होती हैं वो गवर्नमेंट एजेंसी को ही फेस करनी पड़ती हैं, गवर्नमेंट को ही फेस करनी पड़ती है कि उसके सिस्टम को हैक कर लिया जाता है और कुछ पैसे जो है वो मांगे जाते हैं। तो इस तरह की समस्याएं जो है ना हो, और यहाँ के जो सिस्टम है, यहाँ के जो डिफेंस सिस्टम है और यहाँ के जो भी एक तरीके से इंपॉर्टेंट एजेंसी जो है उनके सिस्टम्स को किस प्रकार से सिक्योर करना है, वो एक तरीके से सर्ट इन का काम हो जाता है, ठीक है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो आज जो है ज़्यादा लेक्चर अपना कोई बहुत ज़्यादा लंबा लेक्चर नहीं रहा, आधे घंटे का लेक्चर रहा, और जो भी दो चार टॉपिक्स थे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थे प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए मैंने इंसिस्ट किया जहाँ जहाँ भी आवश्यकता पड़ी है। तो अभी नेक्स्ट जो दो टॉपिक्स बचते हैं अपने पास, वो एक तरीके से एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी बचता है और आर्ट एंड कल्चर बचता है, ठीक है। तो दो तीन दो वीडियो में जो है अपना एक तरीके से सितंबर मंथ का करंट अफेयर जो है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हमको लगता है कि दस लेक्चर में जो है एक एक महीने का करंट अफेयर कवर हो जा रहा है अपना। तो ऐसे ही जो है ये सीरीज चलता रहेगा और जो भी जो करंट अफेयर है वो हम लोग कवर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग जो है पुराने लेक्चर साथ साथ कवर करते जाइए, ठीक है। और जो भी वीडियो बेसिकली मैं बना रहा हूँ, आप जब तक उसमें रिस्पॉन्स नहीं करेंगे, लाइक नहीं करेंगे, तब तक बेसिकली <clears throat> मेरा मोटिवेशन भी जो है सब बना रहेगा, ठीक है। तो उसको जो है तरीके से प्रमोट करते रहिए और ये सीरीज चलता रहेगा और जो भी करंट अफेयर है उसको मैं कवर करता रहूँगा, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।